Hello student, welcome back to my channel, easy learning, 100% to student. आज मैं स्टान्द सेकेंड एंग ग्रामर का चैप्टर नुबर 20, was and where पढ़ाने जारी हूं, तो जनी स्टार्ट करते हैं We use was and were to show the past, okay? We use was, was was और were का use हम past को दिखाने के लिए करते हैं Like हमने past में जो चीज हो चुकी है, उसे was या were से बताते हैं तो चलिए देखते हैं, कहाँ पे हमें use करना है was और कहाँ पे use करना है were, okay? I was happy मैं खुश था, I was happy देखना है आपको singular है मतलब अगर आप किसी एक चीज़ के लिए बात करेंगे तो हम was use करेंगे I was happy, he was happy, she was happy अपने लिए use करेंगे तो I कोई boy है, दूसरे के लिए use करेंगे अगर वो boy है तो he और कोई girl है तो she तो means I, he, she यह सब singular है, मतलब एक लोगों के लिए बोला जा रहा है इसलिए शोड़न देखिए, आप यहाँ पे was आया है next, it, it was happy it भी एक thing या एक animal के लिए आता है, तो it was happy the dog was happy कोई एक specific dog है, एक particular dog है जो कि खुश है, तो the dog was happy, okay the dog was happy फिर है we were happy, अब देखिए आपके शोड़न जब दो लोग होते हैं तो we बोला जाता है मतलब एक से ज़ादा लोग हो गए न तो were use होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएका we were happy, means हम लोग खुश है, you were happy तुम खुश हो you student you अमेशा plural में आता है, भले हम एक लोगों को भी बोले you you word के साथ हमेशा were ही लगता है you were happy they were happy, वे लोग happy है, एक से ज़ादा लोग है the children were happy children means एक से ज़ादा बच्चे हैं तो children, एक बच्चे है तो child होता है एक से ज़ादा बच्चे है तो children बोला जाता है तो यहाँ पर भी were आएगा इसका मतलब आप समझ चुके होंगे student की, अगर हम past की बात कर रहे हैं, जो चीज हो चुकी है, और अगर वो singular है तो was आएगा और अगर plural है तो were आएगा, तो चलिए देखने है, question fill in the blanks with was and were, आपको was या फिर were कर यूज करना है the princess was very beautiful but the frog was very ugly देखिये, एक ही princess है एक ही frog है तो यहाँ पर एक लोगों के बारे बात हो रहे इसलिए देखिये, was आया है एक princess है, तो was beautiful और एक frog है, तो was very ugly तो देखिये, एक ही ग्रॉसर है, तो was आयेगा the grocer was in his shop my sister said that she is ready to teach me क्या बोल रहा है, my sister मतब एक ही sister है ना, sisters नहीं है sister है, my sister said मेरी बहन ने बोला that she was ready to teach me कि वो मुझे सिखाने के लिए ready है तो यहाँ पर देखिये, was आयेगा we, we के साथ आपको बताई थी student were आता है, we means दो लोगों के लिए बोलते हैं, तो we were so unhappy that we started to cry, देखो हम लोग, मतलब एक से ज़्यादा लोग है, तो we है, तो एक से ज़्यादा लोग है लिए वी उस होता है, दो लोग दो या दो से ज़्यादा, वी आयेगा तो यहाँ पर देखें, रो रहे हैं, दो या दो से ज़्यादा बच्चे हैं, यहाँ पर तो क्या है आएगा, were आएगा, we were, हम unhappy थे, इसलिए हम रोने लगें, okay, the two witches, देखें, आपर भी दो witches के बारे में बात हो रहे हैं, मतलब were आजाएगा, the two witches वह बहुत ही रूट थी लोगों के लिए दिखे रहे हैं परशान कर रहे हैं लोगों को अपनी जादु से Snow White एक ही के बार में बात कर रहे हैं Snow White एक ही लड़की थी Snow White was afraid of the drops but they were very kind to her दिखे यहां पे Snow White एक ही लिए जो drops है वो दो है तो इनके लिए प्लूरल आएगा और इसके लिए singular means यह इसके जो Snow White ए उसके लिए was आएगा और यह जो drop से उनके लिए were आएगा तो अंसर के हो जाएगा Snow White was afraid of the drops but they were very kind to her तो इस तरीके से आपको समझ में आ गया होगा student के कहां पे was यूज करना और कहां पे were यूज करना है यहां पे दिखें कुछ learn this दिया है We use was with I, she, he, it and singular noun इतना याद रखना है यह दो पॉइंट आपको याद रखना है फिर आप आराम से कहीं कहां पे was और कहां पे were यूज होगा वो आप समझ जाएंगे देखे, was कब लगाना है जब I, he, she, it and singular noun So, we use were, were कब लगाना है जब we, you, they and plural noun होगा, okay तो यह छोटा सा टॉपिक was and were तो student यहां पे over होता है I hope आपको यूज करना आ गया है was और were हम कहां पे यूज करेंगे So, यहां पे वीडियो एंड होती Thank you so much for watching my everybody, we'll tell you next video तक तक लिए, bye bye